हेलो फ्रेंड, नमस्कार। deoriya hatyakand में रोज नई नई जानकारियां सामने आ रही हैं और जैसे ही मुझको कोई नई चीज पता चलती है तो मैं आपको प्रेषित करने का प्रयास करता हूं वीडियो के माध्यम से। तो जो नई जानकारी है वो ये है कि नवनाथ मिश्रा ने बताया है कि भीड़ को उकसाने वाला शख्स satyaprkash dube का पड़ोसी रामायण पाल था। उसी ने फोन करके जानकारी दी थी इन लोगों को कि satyaprkash dube के परिवार वालों ने प्रेमचंद यादव की हत्या कर दी है। और जब भीड़ आई वहां से, आक्रोशित भीड़, तो वो जब 15 मिनट तक वहां पे शव को देखते रहे। बताते हैं जब भीड़ पहुंची तो जो प्रेमचंद यादव का जो शरीर था उसमें हलचल हो रही थी और कुछ देर बाद वो शांत हो गए थे। सब वहां पे खड़े होकर रोते रहे, शोक मनाते रहे। इसी बीच रामायण पाल ने भीड़ को उकसाया और कहा कि देखते क्या हो, इनके परिवार को खत्म कर दो। बताते हैं इसके बाद में आक्रोशित भीड़ घर में घुस गई और इनके परिवार में जो भी हुआ वो तो सब आपको पता ही है। इसके आगे जो जानकारी मिली है वो ये कि भीड़ इनको एक जगह इकट्ठा करके satyaprkash dube के परिवार वालों को आग भी लगाने वाली थी। कुछ लोगों ने सामने खड़े ट्रैक्टर से डीजल भी निकाल लिया था, लेकिन इसी बीच पुलिस की वैन आ जाती है, उसका हूटर बजते ही सब लोग वहां से निकल जाते हैं। तो पुलिस कैसे इतनी जल्दी आ गई? बताते हैं कि जब satyaprkash dube के परिवार वालों ने जब इन पे हमला किया, वहां पे लड़ाई झगड़ा चल रहा था, तो इसी बीच किसी ने 112 पे डायल 112 पे फोन कर दिया था। तो पुलिस जब पुलिस की वैन आई तो उन्होंने जब भीड़ को जाते हुए देखा तो उनको ये नहीं पता था कि ये लोग सत्य, satyaprkash dube के परिवार को खत्म करके यहाँ से जा रहे हैं। तो बताते हैं डायल 112 का अगर हूटर नहीं बजता तो शायद satyaprkash dube के परिवार को वहीं पे उनके घर के समेत जला दिया जाता। तो ये नई जानकारी थी। आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि ये बातें जो हम लोग आपको बताते हैं ये विभिन्न स्रोतों से आती हैं, इनमें थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है, तो कृपया किसी राय पे पहुंचने से पहले अपने हिसाब से भी सोचें। हो सकता है आप में से बहुत से लोग ऐसे हों जिनको मुझसे ज़्यादा जानकारी है, तो मैं तो जो स्रोत हैं, विभिन्न स्रोत हैं, उनसे जो जानकारी प्राप्त होती है वो आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं। इसी बीच एक और जानकारी है, हमारे जो भूतपूर्व मुख्यमंत्री हैं अखिलेश यादव जी 16 अक्टूबर को जा रहे हैं देवरिया, तो वहां भी घटनाक्रम देखने वाला होगा कि क्या होता है। और विपक्ष की भूमिका बहुत अच्छे से निभाते हैं। अभी जब कानपुर देहात में दो ब्राह्मण महिलाएं थी जिनका एसडीएम के द्वारा कब्जेदारी की, आपको याद होगा, कब्जेदारी हटाने के लिए उनकी झोपड़ी हटाई जा रही थी, तो उसी बीच आग में वो दोनों जल गई थी। तो उस मुद्दे को भी अखिलेश यादव जी द्वारा और सपा द्वारा बहुत गंभीरता से उठाया गया था और ये इस घटना को भी उठाया गया है। इसमें किसी तरह का जातिवादी पुट लेके सोचने की जरूरत नहीं है। बाकी बातें जो होती हैं उसमें बहुत से लोग कई एंगल निकाल लेते हैं। तो सभी को राम राम है, सभी को नमस्कार है, thank you.